अचानक सीम योगी से मिलने पहुँचे आचारे प्रमोद गुलाकात के बाद दिया दमदार बयान कॉंग्रेस खेमे में मचा हलकम नमस्कार आप देख रहे हैं NMF News और आपके साथ मैं हूँ नम्नता जोधरी कहने को आचारे प्रमोद कृष्णम कॉंग्रेसी हैं लेकिन ऐसा लगता है कि बस कहने भर को ही कॉंग्रेसी रह गई है क्योंकि जिस तरह से वो बीजेपी की तरफ अपना जुकाफ दिखा रही है उसे लेकर तस्वीर साफ साफ नजर आ रही है सोचिए श्रीकल की धाम के शिला न्यास के लिए वो प्रधानमंत्री मोदी को आमंत्रित करने पहुँच गए ये तो फिर भी समझ आता है लेकिन उसके बात से ही उनका बीजेपी नेताओं से लगातार मुलाकातों का सिलसिला जारी है ऐसे में सवाल उटने लाजमी है कि आखिर वो इस धाम के शिला न्यास के लिए किसी कॉंग्रेसी को क्यों आमंत्रित नहीं कर रहे सवाल तो उट रही है पूछे भी जा रही है लेकिन कॉंग्रेसी आचारे प्रमोद किसी सवाल का जवाब साफ साफ देते हुए नजर नहीं आ रहे अब देखिये ना पिये मोदी से मुलाकात करने के कुछी घंटे बाद आचारे प्रमोद रक्षा मंत्री राजनात सिंग से मिलने पहुँच गए मुलाकात के तुरंट बाद मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा था कि इसे राजनितिक द्रिश्टी कोंड से ना देखा जाए दिल्चस बात ये है कि साल 2019 के लोगसभा चुनावों में आचारे प्रमोद राजनात सिंग के खिलाफ ही चुनावी मैदान में थे राजनात से मुलाकात के बाद आचारे प्रमोद ने कहा 19 फरवरी को श्रीकल की धाम का शिलान्यास हो रहा है उस समारों के लिए मैं रक्षामंत्री राजनात सिंग को आमंत्रित करने आया था जरसुनिए आचारे प्रमोद ने क्या कुछ कहा मैंने उने निमंत्र दिया है मैंने उनको आमंत्रित किया है और उनसे आग्रे किया है कि भगवान के होने वाले अवतार श्रीकल की अवतार श्रीकल की धाम का शिलान्यास समारों जो हो रहा उसमें वो पधा रहे है आज की मुलाकात का और कोई प्रयोजन नहीं है कोई प्रधान मंत्री जी को भी मैंने आग्रे किया है उन्होंने आने की स्विकृति दी है और हम लोग चाहते हैं देश के करोडो सनातन धर्म को मानने वाले चाहते हैं कि जिस तरह मानने प्रधान मंत्री जी ने भगवान राम के मंदिर का काम किया है और उसका भब मंदिर बनके त्यार हुआ उसी तरह श्रीकल की भगवान के धाम का शिलान्यास भी मानने प्रधानमंत्र जी करें उन्होंने मेरी प्राथना को स्विकार किया है और आज में रक्षामंत्री जी को आमंत्रित करने आए अज में उत्तर प्रदेश के मानने मुख्यमंत्र जी से मिला था और उन्हें शिकल की धाम के शिलान्यास समारो का ने मंत्र दिया और हमें पूरा विश्वास है कि आधरनिये मानने योगी जी उसमें पदारेंगे जी कल की धाम का शिलान्यास 19 फरवरी को हो रहा है उसी के निमंत्र देने के लिए मैं आज उत्तर प्रदेश के यश्ष्वी मुख्यमंत्री आधरनिये माननिये योग्याद इतना ची से मिला था जिस तरह से आचारे प्रमोद का रुज्वान बीजेपी नेताओं की तरफ हो रहा है उसे देखकर तो ऐसा ही लग रहा है कि आज नहीं तो कल बहुत जद आचारे प्रमोद कोई बड़ा एलान कर सकते हैं हाला कि इसी बीच पिये मोदी से मुलाकात के बाद का उनका एक बयान सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है उसी बयान के साथ आपको छोड़े जा रही है फिलहाल आप इस खबर पर क्या राए रखते हैं कमेंट करके जरूर आदर्निया नरिंद मोदी जी से पहली बार मिला और मुझे ये कहने में कतई संकोच नहीं है तो प्रदान मंत्री जी के ऊपर निश्चित ही किसी देविय शक्ति की करपा है जो अनभूती मुझे उनसे मिलकर हुई है उसके बाद मैं ये कह सकता हूँ कि वो एक देविय शक प्रतिक है उस एहसास को में शब्दों में बया नहीं कर सकता हूँ उस एहसास को शब्दों में परिवाशित नहीं किया जा सकता है गुरुजी आपकी पहचान को अनुस नेता के तोर पर होती है किस तरीके से देखते हैं आपको सब्धिल बजाए मेरी पहचान सनातन के सेवक के रूप में है मैं भारत के साथ हूँ और सनातन के साथ हूँ और सनातन वो धर्म है जो सत है जो शास्षत है कल आपकी मुलाकाद पधारमंतिये से हुई क्या कहीं गुष्पिया श्री कल की धाम के श्रान न्यास समारो का निमंतर देने में मान्य प्रधान मंत्री जी को गया था मुझे खुशी है और मैं उनका आभार व्यक्त करता हूँ कि भारत के यश language्वी प्रधान मंतिया आधर्नी यश्री ने भाई मोधी जी ने मेरे निमंतन को स्विकार किया श्री कलकी धाम के करोडो भक्त बहुत खुश है सनातन धर्म को मानने वाले करोडो लोगों की ये भावना थी कि जिस तरह आयुद्या में श्री राम के मंदिर का काज नरिंद मोदी जी के करकमलो द्वारा हुआ है उसी तरह भगवान के होने वाले अवतार श्रीकल की नारैन भगवान के श्रीकल की धाम के निर्मान के सभी कार प्रधान मंति जी के हातों से किये जाएं करोडो भक्तों की भावनाओं का सम्मान करते हुए प्रधान मंति जी ने इसने मंत्र को स्विकार किया है इसके लिए हम उनके आभारी हैं हम उने साधुबाद देते हैं यह सवाल तो कॉंग्रेस से पूछो लेकिन सर आप इतने पुराने कॉंग्रेस नेता है और इस देगे कि सुईट आना उसके बाद फिर उनकी दफ से कोई रियक्शन ना आना मुझे इस पर कुछ किया ना यह फैसला कॉंग्रेस को करना है यह फैसला कॉंग्रेस नेत्रत को करना है को भारत के प्रधान मंत्री जी से मिलना कोई गुना नहीं है कहीं ऐसा तो नहीं कि आप कहीं चुनाओं को देखते वे भी मुलाकात करना जा रही है भारत के प्रधान मंत्री जी से मिलना कोई गुना नहीं है प्रधान मंत्री जी को शिकल की धाम के शिलान्यास समारों में आमंत्रित करना भी गुना नहीं है और यदि ये गुना है तो मैं इस गुना की सजा भुगतने के लिए तयार हूँ रहुल गानी जी की यात्रा भी चल रही है वहां से भी पश्री बंगाल में गट बंदन अभी साफ में दिख रहा है मैं आज इस पवित्र मौके पर जहां हम सब लोग बड़े प्रसंद है कि श्रीकल की धाम के मंदिर का शिला न्यास हो रहा है माने प्रधान मंत्री जी ने हमारा निमंत्र स्विकार किया है इतनी अच्छी अच्छी बात हैं इतनी अच्छे अच्छे पलों में किसी भी इस तरह की घटिया बात पर मैं चर्चानी करना चाहता